Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम लोग Rs agrwalClass 9 के एक्सरसाइज 10 बी के एग्जांपल नंबर 19 को करने वाले हैं, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए इसे करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन है, in the adjoining figure A B C D is a parallelogram and A is the mid point of A B and C E bisect angle B C D, prove that. तो हमें ये तीनों प्रूव करना है। तो हम यहाँ पर ABCD एक parallelogram गिवन है जिसमें कि ई ए बी का मिड पॉइंट है और जो लाइन सेगमेंट ई सी है वो एंगल डी सी बी को बाइसेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो हमें प्रूव करना है कि AE AD के इक्वल होगा, AE AD के इक्वल होगा और DE बाइसेक्ट और जो एंगल है ADC, ADC वो DE से बाइसेक्ट हो रहा है। और हमें लास्ट में प्रूव करना है कि जो एंगल DEC है ये वाला एंगल वो 90 डिग्री का है, ठीक है। तो चलिए इसे करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर लिख लेते हैं गिवन। गिवन है हमें यहाँ पर ABCD is a parallelogram, ABCD is a parallelogram given है। E is the mid point of AB, ये हमें गिवन है। और हमें गिवन है कि जो सी है, सी ई वो एंगल बी सी डी को बाइसेक्ट कर रहा है, मतलब ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा। इसे मान लेते हैं एंगल 1, इसे एंगल 2, पर एंगल 1 हो जाएगा एंगल 2 के इक्वल, ठीक है। अब हमें आ जाते हैं हम यहाँ पर प्रूफ पर। चलिए इन सब एंगल को हम अभी नेमिंग, नेमिंग कर लेते हैं। ये से मान लेते हैं एंगल 3, ये एंगल 4, ये 5, इसे 6 और इसे 7, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अगर डी सी पैरेलल है ए बी के, डी सी पैरेलल है ए बी के, क्योंकि अपोजिट साइड जो होते हैं parallelogram के वो पैरेलल होते हैं, और यहाँ पर सी ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है and C E is a transversal. तो यहाँ पर सी अगर ट्रांसवर्सल है तो जो एंगल 3 होगा वो एंगल 1 के इक्वल होगा, एंगल 3 हो जाएगा एंगल 1 के इक्वल अल्टरनेट से, ठीक है। लेकिन हमें गिवन है कि जो एंगल 1 है वो एंगल 2 के इक्वल है, but angle 1 is equal to angle 2। तो यहाँ से देखिए एंगल 3 भी एंगल 1 के इक्वल है और एंगल 2 भी एंगल 1 के इक्वल है। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि सो एंगल, एंगल 2 हो जाएगा एंगल 3 के इक्वल, ठीक है। और यहाँ पर देखिए अगर एंगल 2 एंगल 3 के इक्वल हो जाएगा तो अगर हम ट्रायंगल कंसीडर करें सी बी ई, यहाँ पर देखिए in triangle C B E we have, यहाँ पर हो जाएगा angle 2 is equal to angle 3। अगर किसी को, किसी ट्रायंगल में अगर दो एंगल इक्वल हो जाए तो वो एंगल आइसोस्केल्स ट्रायंगल होता है। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि जो ई बी होगा वो बी सी के इक्वल होगा, रीजन होगा यहाँ पर आइसोस्केल्स ट्रायंगल।
अब आगे देखिए आप, यहाँ पर जो ई बी है, ई बी वो AE के इक्वल है क्योंकि ई मिड पॉइंट है, ठीक है। और जो यहाँ पर ई बी जो है बी सी के इक्वल है, और बी सी फर्दर किसके इक्वल है, AD के। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि जो AD है वो AE के इक्वल है। So AD is equal to AE। ये हमने फर्स्ट पार्ट प्रूव कर दिया, ठीक है। यहाँ पर लिख देता हूँ मैं हेंस प्रूव्ड। ये हमने फर्स्ट पार्ट प्रूव किया है। अब हमें सेकंड पार्ट प्रूव करना है कि जो DE है, DE है वो एंगल ADC को बाइसेक्ट करा है, मतलब एंगल 6 एंगल 7 के इक्वल दिखाना है हमें, ठीक है। ये भी ऐसे ही होगा। यहाँ पर देखिए DC पैरेलल है AB के, और जो DE है वो ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है, D is transversal. तो यहाँ पर एंगल 7 हो जाएगा, यहाँ पर एंगल 7 हो जाएगा एंगल 4 के इक्वल। और देखिए यहाँ पर हमने प्रूव किया है कि जो AD है वो AD वो AE के इक्वल है, तो जो इसका अपोजिट वाला एंगल होगा वो भी एक दूसरे के इक्वल होगा, यानी कि एंगल 4 एंगल 6 के इक्वल होगा, but angle 4 is equal to angle 6। यहाँ पे लिखेंगे आइसोस्केलस ट्रायंगल, या फिर हम ये भी लिख सकते हैं कि side opposite to equal angles are equal, ठीक है। यहाँ पर एंगल 4 एंगल 6 के बराबर हो गया। यहाँ से देखिए एंगल 7 बराबर है एंगल 4 के, और एंगल 6 भी बराबर है एंगल 4 के। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि जो एंगल 7 है वो भी एंगल 6 के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो यही हमें प्रूव करना था। सो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि DE bisect angle ADC, ये हमने सेकंड पार्ट भी प्रूव कर दिया, हेंस प्रूव्ड। अब हमें थर्ड पार्ट प्रूव करना है जो कि है एंगल DEC 90 डिग्री, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर angle D plus angle C हो जाएगा 180 डिग्री, क्यों? क्योंकि को इंटीरियर। ABCD यहाँ पर एक parallelogram है और जो डी और सी है वो एक एडजेसेंट एंगल बना रहे हैं, ठीक है। एडजेसेंट एंगल का सम 180 होता है। तो यहाँ से हाफ ऑफ एंगल डी हो जाएगा half of angle C, angle C हो जाएगा 90 डिग्री के। यहाँ पर हाफ ऑफ एंगल डी क्या है, एंगल 7 है, हाफ ऑफ एंगल सी है एंगल 1, ये हो जाएगा 90 डिग्री के, ठीक है। इसे मानते हैं इक्वेशन 1। अब देखिए इन ट्रायंगल DEC, यहाँ पर देखिए angle 7 plus angle 1 plus angle DEC plus angle D E C, ये हो जाएगा 180 डिग्री की इक्वल रीजन होगा angle sum property of triangle, angle sum property. तो यहाँ पर देखिए एंगल सेवन प्लस वन का वैल्यू क्या है, 90 डिग्री है, प्लस एंगल डी ई सी को हम लोग ऐसे ही रख देते हैं, यहाँ पर एट्टी, वन एट्टी, यहाँ पर डी ई सी की वैल्यू हो जाएगी वन एट्टी माइनस नाइन्टी, यहाँ पर डी ई सी की वैल्यू हो जाएगी 90। ये हमने प्रूव कर दिया। तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया ख़त्म। Thank you.